दोस्तों आप देख रहे हैं ये खंबी जो है ये कितनी बुरी तरीके से तूट चुके है यहां एक जील के अंदर बनवाई गई थी और सामने में देख रहे हैं ये पहले के टाइम पे जील थी दर आये हैं और यहां पर मुझे एक रस्ता दिख रहा है अंदर जाने का अकब हलो दोस्तो नश्कार मैं दीपग और आज मैं आपको एक फिर से एक एत्यासी जगह पर लेकर आया हूँ जी हां मैं एक एसी जगह पर आपको लेकर आया हूँ जो की हमें इत्यास से जुड़ने पर मजबूर करती है क्योंकि इक्यास की बहुत सी ऐसी इमारते हैं जो कि समय के साथ साथ में खंडर नुमा होती जा रही है और इसी का सबूत में आपको दिखाने वाला हूँ कि समय की जो थपेड़े लगकर ये जो मेरे सामने आप छतरी नुमा देख रहे हैं ये सोलवी सदी की स्थापदी की एक इत्यासिक इमारत है और आज हम इसको एक्स्प्लॉर करेंगे अच्छे से कि ये किस समय में बनाई गई थी और किसके दुआरा ये बनवाई गई थी और ये हैं परपज क्या था बनवाने का ये सब आप बाते जानेंगे इस वीडियो के अंदर दोस्तों इस इमारत के ऊपर यूटूब के इत्यास के अंदर आज तक कोई व्लोगी नहीं की गई है ना ही इसको कभी दिखाया गया है यहां तक कि इंटरनेट पर भी इसका वर्णन आपको अच्छे से नहीं मिलेगा को और मैं आज आपको अच्छे से इसको दिख दोस्तों अभी हम इसके नीचे का पॉर्षन आपको दिखाएंगे कि इसके नीचे भी अभी काफी कमरे नूमा जो बने हुए है आप मेरे पिछे देख रहे हैं यह जो बने हुए है जरोक के दोनों तरब से अभी इसमें स्थानिय निवाशो दुआरा अभी इसमें तूड कर दोना चाहता हूं कि इसके अंदर पूरा जो काफी कमरे बने हुए है यह जो आप कमरा देख रहे हैं यह बिलकुल तूट सा गया हैं अंदर से आप देख रहे हैं कि समय के थपेडों ने इसको भी तोड़ दिया है और आप अंदर देख सकते हैं जो अभी आगे इस दिवार का अलग से portion निकल चुका है क्योंकि ये तूट चुका है और अभी हम अंदर चलेंगे इसके और पूरी अंदर का सीन दिखाएंगे दोस्तों अभी हम इसके left portion के अंदर आए हैं और यहां पर मुझे एक रस्ता दिख रहा है अंदर जाने का इसका special कोई रस्ता नहीं है यहां से जो ज़रों का दिख रहा है ये तूटा हुआ है और अभी इसके अंदर अपन चलेंगे और अंदर देखेंगे एकस्प्लोर करेंगे कि अंदर क्या है इसके तो अभी साथ चलिए मेरे दोस्तों इसके अंदर आने के बाद आप देख सकते हैं कि ये पत्थरों का इस्तमाल इसके अंदर किया गया है और ये नीचे करने के बाद हमें ये दिखेगा पूरा जो जिस गेट से हमाए है उसी तरह से एक portion और इसके बाद में हम देख सकते हैं कि पत्थर अभी बिल्कुल टूट फूड चुके हैं और इनमें जो चूना पत्थर था वो निकल चुका है और इसकी उपर की बात करें तो इसको बड़ी बारीकी से बनाया गया है और जो चोकोर्स डिजाइन में आपको आप देख सकते हैं यह चोटी इट है और पहले के जमाने में भी यह इटों का परियोग हुआ करता था जो आप उपर देख सकते हैं यह इट घश चुकी है काफी पतली इट दिखरी है लेकिन दिखने से यह काफी मजबूत लग रही है लेकिन फिर भी अभी यह टैम के आगे आके एक बर ये छोटी इटो का परियोग भी ये गूमट सो बनाई गई है इस गूमट में परियोग किया गया है देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरीके से इसमें परियोग किया गया है इन छोटी इटो का हर जगें पर और इसके सामने ये आले नुमा बनाया गया है जो कि ये मुझे लगता है कोई कुछ चीजे रखने काम आता होगा और इसमें एक मुझे कुछ चीज दिख रही है जो इसके बीच में ये एक गोल छेद नजर आ रहे हैं मेरे को दो ये किस परपत से बनाए गए लिकिन ये बड़ा को टेकनीक होगी इसके साइड में अपन नीचे देख सकते हैं गुफा नुमा इसके नीचे अपन देख सकते हैं गुफा बिलकुल देखिए एक बार ये गुफा कहां तक जाती है कुछ कह नहीं सकते क्योंकि यहां पर नारनोल के अंदर काफी इमारते ऐसी है जो की जिनके नीचे अंडरगराउंड गुफाय है दे सकते हैं बीरबल का च्छता उसके अंदर भी ऐसे ही गुफाय है और ये गुफा कहां तक जाती है मैं कुछ कह नहीं सकता तो इसके अंदर जाएंगे नहीं हम और इसके बाद हम चलते हैं राइट वाले पॉर्शन के अंदर उस तरब भी चलकर देखेंगे कि वहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है तो अभी हम आए हैं इसके राइट वाले पॉर्शन के अंदर और यहां पर जाने का हमें ये एक मातर रस्तर नजर आ रहा है इसके जरी हम अंदर जाएंगे और explore करेंगे अंदर का कि क्या कुछ बना हुआ है इस तरफ क्योंकि मुझे कुछ अलग दिख रहा है इस तरफ वो अभी आपको हम दिखाएंगे अंदर चल कर तो आईए साथ चलते हैं अंदर आने के बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि यहां पर कितना तूट फूट हो चुकी है यह जो इट है यह आप देख सकते हैं यह बिलकुल घंश चुकी है जो इसके अंदर चूना पत्थर था वो बिलकुल निकल चुका है और यह कभी भी गिर सकती है कि आप दे बड़े इतनी मेहनत के साथ में इसको बनाया गया था और आप देख सकते हैं पास में आकर एक बर कि इसका चूना जो है पत्थर का बिल्कूल निकल चुका है कितनी अंदर तक दश चुका है और अभी आप देख सकते हैं कि किस अवस्ता में टूट फूट हो चुकी है और सामने जो यह है स्थानिय निवाश्यों ने यहां पर पेड़ को काट कर भर दिया है यहां पर और यह कभी भी गिर सकती है और तो अभी चलते हैं उपर आपको नीचे का पूरा पूर्शन दिखा दिया है मैंने और अभी उपर चलकर देखते हैं कि अभी उपर का क्या स्थीति है इसकी और किस अवस्ता में यह अभी बना हुआ है तो आईए दोस्तों बात करते हैं इसके फ्रंट की तो फ्रंट में अभी बना हुआ है दोनों साइड इसके सीड़या बनी हुई है और बीच में आप देख सकते हैं जो ये रैंप नुमा है जो जरने का काम करती थी और इसके अभी सामने काफी जाड उग चुकी है और मैं इसके साथ में इस पूरे जो एतियासिक इमारत है इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एतियासिक इमारत एक बांध के अं पर बना दिये गए है जो पहले के ताइम में यहां पर काफी पानी भरा हुआ होता था और यह जो आप देख रहे हैं इमारत यह पूरी पानी के अंदर थी पहले और अभी इसकी आप अंदर देखेंगे कि अभी ये किस स्थीथी के अंदर है और उपर अभी चलते हैं और उपर का पूरा नजारा आपको दिखाते हैं दोस्तों जो आप मेरे पिछे देख रहे हैं उपर आने के बाद में ये छतरी नुमा इसको बोला जाता है बरादरी जी हाँ बरादरी इसको इसले बोल जाता है क्योंकि इसके राइट वाले पोर्शन में चार खंब्या बनी हुए और लेफ्ट में चार खंब्या है और बीच में इसके चार है तो कुल मिलाकर इसमें 12 खंब्या बनाई गई है इस हिसाब से इसको बोला जाता है बरादरी की छतरी इसको बनवाया गया था अकबर काल के दोरान 16 सताबदी के अंदर मिर्जा खलील दुआरा क्योंकि इसका मिर्जा खलील को यहाँ पर मिर्जा ए जामा का पद मिला हुआ था और उन्होंने यह जो छतरी बनवाई थी यह एक जील के अंदर बनवाई गई थी और सामने मेरे आप देख रहे हैं इस तरफ यह सामने जो भांध नुमा देख रहे हैं यह पहले के टाइम प पर यह खलील सागर जील का इनका नाम पड़ा और इस खलील सागर जील के अंदर ही यह चतरी बनवाई गई और इसको अब बोला जाता है खलील सागर की बरादरी जी हाँ इसको बोला जाता है खलील सागर की बरादरी जो की है नारनोल के नारनोल पड़ता है मेहंदरगर ड दोस्तों मैं बात करता हूँ शत्री की तो ये शत्री काफी बड़ी चबूत्रे पर बनाई गई है और ये चबूत्रा जो अभी हमने आपको नीचे दिखाया था जो कम्रे बने हुए थे वो चबूत्रा उपर से ऐसा दिखाई देता है और अभी इसके अंदर काफी जाड़ पूस्तूं जो बात करते हैं में अधिर संत्री जिसका नाम पड़ा इसका खंडीयों के लिए इन खंड्रकी की हम बात करते हैं तो इն खंड्रकी के अंदर चूना पथर से ये बनाई गई है और आप पास ने बड़े डिजाइन देख सकते हैं कि कितनी बारीकी से ये डिजाइन बनाया गया है इसको इससे अपन पैचान सकते हैं कि काफी अच्छे से इसको बनाया गया और इस तरह आप देख सकते हैं इन खंब्यों का एक अद्बुद नजारा क्योंकि इसको पहले एक पत्थर से रखा गया काफी बड़ा पत्थर लाया गया इसको रखा गया उसके उपर दो खंब्या लगाई गई जो कि किसी भी परकार से किसी जॉइंट में जोडी नहीं गई है सिर्फ पत्थर के उपर पत्थर रखकर ही बनाई गई है और उसके उपर ऐसे ये छत्री बनाई गई है और मुझे लगता है आसपास के एरिये के अंदर सबसे बड़ी छत्री यहीं है क्योंकि काफी विशाल छत्री यह बनाई गई है और अंदर आकर हमें पता चलता है कि यहां पर पूरी टोटल 12 खंब्या लगाई गई है और काफी मजबूती से बनाया गया है लेकिन मुझे इस बात का दुख है क्योंकि समय के साथ साथ में जब इसको लगबग 300 से 400 साल हो चुके इसको बनवाए गए और ये 300 से 400 साल के अंदर तूटना स्टार्ट हो चुकी है जैसा कि आप ये खंब्या देख सकते हैं यहां से तूट चुकी है देख सकते हैं आप कैसे टूट चुकी है ये खंब्य पूरी गोल थी और अभी यहां से पूरी तूट चुकी है ज़ory देख सकते हैं आप ये खंब्य उसी तरज पर बनाई गई है फिलाल ये खंब्य सलामत है और ये लेफ्ट पोरशन में देख रही है ये खमी बिल्कुल सही सलामत है और इससे पता चलता है कि कितनी मजबूती से इसको बनवाया गया था तो ये जो खमी बनाई गई है काफी मोटी बनाई गई है और हम बात करते हैं जब इसकी उपर की तरफ देखते हैं तो हमें काफी खुबसुरत नजारा नजार आता है ये कैसे बनवाई गई है और इसके उपर बिल्कुल मीडल के अंदर हमें देखते हैं तो हमें फिर से वही चीज नजार आती है जो कि हभी हमने नीचे देखा था जी हाँ इटे जो छोटी-छोटी इटे हैं वो हम इसको देख सकते हैं किस तरीके से इसको बनवाया गया इटो के दुआरा और साथ में चूना पत्थर के साथ में बनवाया गया और अपन देख सकते हैं तीन सो से चार सो साल इसको हो चुके हैं और अभी तक ये टिकी हुई है बस वो थोड़ा सा इसको जो खंब्या है वो तूट चेकी है बाकी बिल्कु सही सलामत है पाल बना हुआ है जो कि यहां पर जो जील थी उसके पानी को रोकने का काम करता था और इस तरह भी एक पाल बनाया हुआ है काफी मोटी दिवारे बनाई गई है वो भी पानी रोकने का काम करती थी और इसके साइड में ये पाल बनाया हुआ है देखिए ये जो सीन सारा है ये उस खलील सागर का सीन है यहां पर पानी भरा हुआ करता था पहले के टाइम पर अभ आप देख रहे हैं यह खंबी जो है यह कितनी बूरी तरीके से तूट चुके हैं यहाँ पर और कभी भी गिर सकती है अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो कुछ समय बाद यह घिर भी सकती है इस अवस्ता के अंदर है और यह डिजाइन देख रहे हैं आप इस खंबी के उपर यहाँ पर और ये कितनी खुबसूरत बनाई गई है छत्री काफी बड़ी छत्री बनाई गई है ये बनी बाति आप देख सकते हैं और इसका उपर का पोर्शन और ये पूरी छत्री का नजारा कितना खुबसूरत लग रहा है यहाँ से तो दोस्तों आज की वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं जो मेरे पिछे आप देख रहे हैं बरादरी की छत्री इसको हमने अच्छे से एक्स्प्लोर किया और आपको दिखाया कि अभी है किस अवस्था के अंदर है और हमारी ये वीडियो बाकी वीडियो की तरह काफी अच्छी रही और इस वीडियो के अंदर मेरा जो साथ दिया है मेरे कैमरा परसन यमन सैणी ने और काफी अच्छी ये वीडियो रही ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी वीडियो को लाइक करें और शाथी वीडियो को शेयर करे ज्यादा है ज्यादा ताकि हमें ऐसे ही मोटिवेशन मिले ऐसे ही हम आपके लिए ऐसी अची वीडियो लेकर आते रहे तब तक के लिए जै हिंद जै भारत झाल